नवश्कार दोस्तो प्रेपिंडिया में आपका स्वागत है आज की जो वीडियो है ये पजल पे बेस्ट है और इस पजल का जो लेवल है वो इजी टू मॉडरेट लेवल का है आप इसको एक एजी कोशन भी मान सकते हैं और ये जो पजल है ये आप SBI PO 2018 एक्जाम के लिए as a प्रेक्टिस आप इसको यूज कर सकते हैं तो वीडियो शुरू करते हैं और शुरू करने से पहले हमेशनी तर रिक्वेस्ट किया आपने हमारा चैनल पर पिंडिया अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसको ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए और इसकी बाद ज लोग हैं जो नाम यहां दिए गए हैं पी-क्यू-आर, T, L, जो शताबदी एक्स्प्रस में ट्रैवल कर रहे हैं बट नौट नेसेसररी इन असें और तो जिस आडर में दिये गए हैं उस ओर्डर में यह ट्रैवल नहीं कर रहे हैं Everybody has been allotted a birth in different coaches तो हर एक को अलग-अलग बर्थ दिया गया है अलग-अलग coaches में The name of the birth are lower birth, middle birth, side lower, side upper and upper birth तो ये बर्थ के नाम दिये गए हैं जो पांच लोग को allot किये गए हैं और ये भी जिस order में दिये गए हैं उस order में allot नहीं किये गए हैं तो किसी की भी कोई भी birth इसमें हो सकती है The names of the coaches are B5, B2, B3, B1 and B4 So coaches के नाम यहाँ पे दिये गए हैं B5, B2, B3, B1 and B4 और वो भी जिस order में दिये गए हैं उस order में नहीं allot किये गए हैं और यहाँ से हमारी conditions start हो रही है तो हब हम conditions यहाँ पे right hand side पे लिखते हैं First condition है T is traveling in an odd number coach but not in B3 So जो T है वो odd number coach में जा रहा है odd coach लेकिन वो B3 नहीं है The person traveling in B2 has been allotted side upper birth So side upper birth का मतलब है SU So B2 जो जा रहा है B2 उसको SU मिला हुआ है ठीक है तो इसको हम मिला हुआ है मतलब यह given condition है इसको हम box में डाल देते हैं ठीक है यहाँ पर मैंने quick reference के लिए यहाँ पर coaches लिख दी है and birth यहाँ पर लिख दी गे lower birth LB, MB, SL, SU, UB और यहाँ पर coaches लिख दी गए है ठीक है quick reference के लिए second condition लेते है R is traveling in an odd number coach and T has been allotted side lower birth जो R है वो odd number coach में जा रहा है odd coach और T है उसको side lower birth दिया गया यानि SL दिया गया है तो इसको भी हम इसमें डाल देते है third condition लेते है Q is traveling in an even number coach so Q जो है वो even coach में जा रहा है अगली condition है the person traveling in B3 has been allotted upper birth and Q is not the person so जो जो B3 में जा रहा है वो उसको अपर बर्थ मिली है अपर बर्थ का मतलब है UB मिली है लेकिन जो आदमी है वो Q नहीं है वो जो आदमी है वो Q नहीं है तो इसको हम arrow कर देते हैं कि वो Q नहीं है जो B3 में है और अपर बर्थ में है condition 5 लेते है the person traveling in B1 has been allotted lower birth but T is not the person तो same इसी तरह से जो B1 में जा रहा है वो उसको lower birth मिली है और वो T नहीं है 6 condition लेते हैं L has been traveling in B2 and has been allotted side upper birth जो L है वो B2 में जा रहा है और उसको मिली है side upper यानि SU उसको मिला है तो इसको हम confirm condition है इसको हम box में डाल देते हैं साथवे condition लेते हैं P is not traveling on an E word number coach तो P है वो E1 coach में नहीं जा रहा है और उसको मिली है upper birth ठीक है तो हमने साथवे condition यहाँ पर लिख दी है आईए अब हम इस condition से puzzle को solve करते हैं तो इस सारी conditions जो थी वो हमने यहाँ पर left hand side दे paste कर दी है हम एक table बना लेते हैं जिसमें हम इस puzzle को solve करेंगे और यहाँ पर हम लिखते हैं परसन यहाँ पर जो रहेंगे इधर हम लिखते हैं coaches और इधर रहेगी birth ठीक है तो कौन-कौन से person हमें दिए गये थे P, Q, R, T, L तो हम condition यहाँ लिखते हैं T जो है वो odd coach है लेकिन B3 नहीं है तो T है वो odd coach है नीचे लिख देते हैं बड़ वो B3 नहीं है ठीक है B2 SU कहां है नहीं मालूम है R odd coach है यह लिखते हैं तो इसको टिक करें थे जो हमने किया है R odd coach है odd coach है T जो है SL है तो T है यह SL birth यहाँ पर दिया गया है ठीक है यह भी कर दिया है Q even coach है Q का even coach है B3 UB में है लेकिन Q नहीं है यानि Q B3 में नहीं है और UB में नहीं है Q B3 में नहीं है और UB में नहीं है ठीक है तो इसमें हमने यह पार्ट कर दिया है लेकिन यह करना बाकी है same B1, LB और T नहीं है यानि LB जो है B1 में है लेकिन वो T नहीं है तो T B1 में नहीं है यहां कर देते हैं B1 और T L भी नहीं है तो उसका मतलब नहीं है यहां अलड़ी SL आया हुआ है L, B2, SU तो यहां पर क्लियर ली दिया गया है L, B2 और SU P जो है E1 कोच नहीं है तो P E1 नहीं है और P जो है U भी है तो P जो है यह U भी है ठीक है तो यह सारी conditions जो हमें इसमें put करने वाली थी वो हमने put कर दी है अब आएए हम इससे आगे बढ़ते हैं अब आप देखिए यहां कोचेज में B5, B2, B3, B1, B4 So E1 यहां पर कौन है एक यह E1 है और एक B2 E1 है बाकि सारी odd है So यहां पर देखिए E1 दिया गया है और B2 यहां पर आ गया है तो next जो E1 है वो यहां पर B4 रहेगा ओके दो ही E1 है हमारे पास एक E1 B2 यहां पर आ चुका है तो दूसरा जो E1 है वो यहां B4 रहेगा अभी condition 1 में हम जाते हैं T जो है वो odd coach है So T जो है यह odd coach है और देखिए same odd में क्या है B5 B3 and B1 So B5 B3 and B1 बट B3 and B1 यहां allowed नहीं है So यहां पर आपका B5 हो जाएगा अब इसी तरह हम scan करते हुए हम यहां पर condition 5 में हम आते हैं कि B1 और LB 7 में है यानि LB जो coach है वो B1 में है So B1 देखिए odd यहां पर यहां यहां B1 आ जाएगा यहां B3 आ जाएगा और इसमें भी यहां B1 यहां B3 हो सकता है लेकिन आप देखिए कि B1 और LB 7 में है अगर हम यहां B1 बनाते हैं तो LB नहीं आ पाएगा क्योंकि यहां already UB है So यहां पर B1 आ जाएगा और B1 LB 7 में है तो LB यहां पर आ जाएगा यहां पर जो बचा हुआ है coach वो B3 आ जाएगा और इधर जो बचा हुआ coach है और बर्थ है वो MD यहां आ जाएगा So इस तरह से यह puzzle पूरा solve हो गया है हमारे पास इससे questions नहीं है बट एक बार आपका puzzle solve हो गया है तो आप questions जो भी देगा है उसको आसानी से solve कर सकते है तो इस वीडियो में इतना ही friends आशक करते हैं आपको वीडियो पसंद आए होगी ऐसी और भी वीडियो और puzzles के लिए आप मारा चैनल प्रेप इंडिया जरूर सब्सक्राइब कर लीजे और उसके पास जो notification bell icon को उसको click कर लीजे ताकि regular आपको updates मिलते रहे वीडियो अच्छी लगती है तो उसको share और like आप जरूर करिएगा मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में तब तक के नमशकार and thank you very much for watching the video